अस्सलामुअलैकुम यूट्यूब फैमिली RAMZAN SPECIAL में आज हम आप लोगों को chocolate cream cake बनाना सिखाएंगे। So let's start. Chocolate cream cake बनाने के लिए हमें एक कप मैदा, एक कप कोको पाउडर, एक कप शुगर, छोटी चम्मच हम लोग बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर लेंगे, हाफ कप हम लोग मिल्क लेंगे, हाफ कप हम लोग ऑयल लेंगे, चार अदद हम लोग अंडे ले लेंगे और कॉफ़ी हम लोग आधी चम्मच थोड़े से गर्म पानी में मिक्स करके रख लेंगे। अब आपको हम लोग वन बाय वन ये सब चीज़ें शो कर देते हैं। कॉफ़ी आप देख सकते हैं कि हम लोगों ने तकरीबन दो चम्मच गर्म पानी की यूज़ की है, छोटी वाली चम्मच। ये हमारे पास हाफ कप में मिल्क है, ये हमारे पास शुगर सीरम है, इसका यूज़ हम लोग एंड में करेंगे। ये हाफ कप ऑयल है और चार अदद अंडे। और ये आप लोग कप देख सकते हैं, आप लोगों ने इस साइज़ के लिहाज से चीज़ें लेनी है। ये हमारे पास शुगर है ग्राइंड की हुई, और ये हमारे पास मैदा है, और ये हमारे पास एक कप कोको पाउडर है। और नमक आप लोगों ने दो से तीन चुटकी लेनी है। सो नेक्स्ट स्टेप हमारा है कि चलें हम केक को बनाना शुरू करते हैं। आप लोगों ने बीटर ले लेना है और उसमें अंडों को सही से बीट कर लेना है। आप लोगों ने अंडों को उस वक्त तक बीट करना है जब तक इसकी अच्छे से झाग ना बन जाए। सो तो अब आप देख सकते हैं कि झाग सही से बन चुकी है। जितने अच्छे अंडे आप लोग बीट करेंगे केक उतना ही अच्छा बनेगा। अब हम लोग इसमें शुगर ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छे से बीट कर देंगे। आप लोगों ने साथ ही साथ सब चीज़ें ऐड कर लेनी है। अब हम लोग इसमें मिल्क ऐड करें, इसके बाद आप लोग ऑयल ऐड कर लें। देन इसके बाद अब आप लोगों ने कुछ ड्रॉप्स वनीला एसेंस के यूज़ कर लेने हैं और वो इसमें ऐड कर लेने हैं। अब जो आपका नेक्स्ट स्टेप है, आप लोगों ने उसमें जो कॉफ़ी हम लोगों ने मिक्स करके रखी हुई थी वो आप इसमें ऐड कर लें। इसके बाद आप नमक का ऐड कर लें इसमें, और बेकिंग पाउडर भी आप इसमें ऐड कर लें और बेकिंग सोडा भी।
इसके बाद एट द एंड आप लोगों ने कोको पाउडर ऐड कर लेना है। उसके बाद आप लोगों ने मैदा ले लेना है, वो भी इसमें ऐड करके इसे अच्छे से बीट कर लेना है। सो तो अब केक का पेस्ट रेडी है। अब आप लोगों ने इसको सांचे में डाल लेना है। सांचे को आप लोगों ने अच्छे से ऑयल से ग्रीस करना है और उसके ऊपर बटर पेपर लगा देना है। और फिर उसके बाद आप लोगों ने ये पेस्ट अपने जो भी, जिस भी शेप में आप लोग सांचा यूज़ करना चाहते हैं उसमें कर लें। और केक के पेस्ट को सेट करने के लिए आप लोगों ने ये स्टेप करना है। ओवन में तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे केक को बनने के लिए अगर आप, लेकिन आप लोग फिर भी साथ साथ चेक करते रहिएगा। अगर केक थोड़ा सा कच्चा रह जाए तो आप लोगों ने इसको थोड़ा सा टाइम दोबारा लगा लेना है। सब आप देख सकते हैं कि हमारा केक रेडी है। अब हम इसको डिश आउट करते हैं और इसकी डेकोरेशन स्टार्ट करते हैं। अब जो आप लोगों का स्टेप है वो ये है कि आप लोगों ने टूथपिक की मदद से इस केक में इस तरह से होल्स कर लेने हैं ताकि जब हम लोग सीरम डालें तो वो केक में इक्वली चला जाए। अभी जो सीरम है आप लोगों ने चम्मच की मदद से पूरे केक में फैला के ऐड करना है ताकि ये सही से डिज़ोल्व हो जाए और पूरे केक में डिज़ोल्व हो, कोई साइड इसकी ऐसी ना रह जाए जहाँ ये डिज़ोल्व ना हो सके। अब आप लोगों का नेक्स्ट स्टेप ये है कि आप लोगों ने क्रीम और कैरामल को अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद आप लोगों ने केक के ऊपर इसकी लेयर लगा देनी है। इसके बाद अगर आप लोग व्हिप क्रीम ले लें और उसका यूज़ कर लें और उससे केक को सही से डेकोरेट कर लें। डेकोरेट करने के बाद आप लोग ट्रे की साइड साफ़ कर लें ताकि जो केक की लुक है वो नीट लगे। सो तो अब आप लोग देख सकते हैं कि हमारा chocolate cream cake ready है। इसका टेस्ट सबको बहुत पसंद आया था, आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई करें। मज़ीद अगर आप लोगों को कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो वो आप लोग हमसे सवाल करें, इंशाल्लाह आपको इसका जवाब ज़रूर दिया जाएगा। So subscribe the channel Food World and never forget to hit the bell icon. Thank you so much for watching our video.